दोस्तों, बाल झड़ने का एक असरदार घरेलू उपचार नारियल के तेल और लहसुन के कॉम्बिनेशन से होता है। आइए देखते हैं बाल झड़ने से रोकने के लिए नारियल के तेल और लहसुन के कॉम्बिनेशन को कैसे यूज़ किया जाए। इसके लिए आपको एक बर्तन में 50 मिलीलीटर नारियल का तेल ले लेना है। अब नारियल के इस तेल में आपको लहसुन मिलाना है। आप लहसुन की आठ कलियाँ निकालकर छील लीजिए। छीलने के बाद आप इनको पीस कर पेस्ट बना लीजिए। मिक्सी में लहसुन की कलियाँ आसानी से पिस जाएँगी या आप इसे खरल में भी पीस सकते हैं। इनको पीसकर आप नारियल के तेल में डाल लीजिए। अब इसे आपको गर्म करना है। इसे आप कम आंच पर गर्म कीजिए। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि लहसुन के पेस्ट का रंग बदलने लगेगा। जब लहसुन के पेस्ट का रंग गहरा भूरा हो जाए तब आप गैस बंद कर दीजिए और तेल को अपने आप ठंडा होने दीजिए। जब तेल ठंडा हो जाए तो इसे एक साफ सूती कपड़े से छान लीजिए। अब आपको इस छने हुए नारियल के तेल को यूज करना है। लहसुन वाले नारियल के इस तेल से बालों की जड़ों में आपको हल्के हाथों से मालिश करनी है। मालिश करने के बाद आधे घंटे के लिए इसे बालों में लगा रहने देना है और फिर सादा पानी से धो लेना है। इस remedy को आपको हफ्ते में दो बार यूज करना है। ऐसा आपको हर हफ्ते करना है। इस remedy को यूज करते ही बालों में मजबूती आने लगती है। दो से तीन बार के यूज से ही बालों का झड़ना काफी हद तक कम हो जाता है। आप इसे लगातार कुछ हफ्तों तक यूज कीजिए और आप देखेंगे कि आपके बाल झड़ने पूरी तरह बंद हो जाएंगे। इस तेल को यूज करते समय ये ध्यान रखें कि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो लहसुन के कारण थोड़ी जलन महसूस हो सकती है, इसलिए सेंसिटिव स्किन वाले लोग ये remedy यूज नहीं करें। आप इस तेल को ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहें तो इसी रेशो में नारियल तेल और लहसुन का पेस्ट दुगनी तिगुनी मात्रा में लेकर बना सकते हैं।